सिक्षक डिवस के इस समारोह में प्रमुक रूप से भाग लेने वाले केंद्री सिक्षा मंत्री श्री धर्मेंदर प्रदान जी केंद्री सिक्षा राज्य मंत्री श्री मत्री अन्नपूर्णा देवी जी डक्टर सुभाज सरकार जी एवं डक्टर राजकुमार रंजन सिंग जी शिख्चा मंत्रलय के अधिकारी गण विभेने केंद्रों पर उपस्तित सिक्चक गण गणमान अतितियो आज सिक्चक दिवस के अवसर पर राश्ट्रिये सिक्षक पुरसकार वित्रन समारों में सामिल होकर मुझे अतियंत प्रसनता हो रही है मुझे और भी अधिक प्रसनता होती यदि हम सब एक ही इस्थान पर एक अत्रत होते हैं परंत विगत वर्ष की तरह इस साल भी कोविट की महामारी से उत्पन परस्थितियों ने हमें सब को सामोही कुपस्तिती से बंचित रखा है अपने विशिष्ट योगदान के लिए आज पुरसकार प्राप्त करने वाले सभी सिक्षकों को मैं हार्दिक बदाई और साधुबात देता हूँ ऐसे सिक्षकों के विशे में जानकर मेरा यह विश्वास और भी मजबूत होता है कि भावी पीरियों का निर्मान हमारे सुयोग की सिक्षकों के हाथों में सुरक्षित है यह हम सभी को ग्यात है कि सिक्षक दिवस का आयोजन पूर्व राश्ट्रपती डक्टर सर्व परली राधा कृष्णन के जन्म दिन के उपलक्ष में पांस सितंबर को मनाया जाता है डक्टर राधा कृष्णन एक दार्शनिक और विद्वान के रूप में विश्व विख्यात थे यद्यपि उन्होंने अनेक उच्छ पदों को सुसोबित किया परंत वो चाहते थे कि उन्हें एक सिक्षक के रूप में ही याद किया जाए डक्टर राधा कृष्णन ने एकसेस्ट सिक्षक के रूप में अपनी अमिट चाप छोड़ी है सबके जीवन में सिक्षकों का आतियंत मात्पूर्ण स्थान होता है हर विक्ति को अपने सिक्षकों की याद आजीवन रहती है जो सिक्षक इसने और निस्ठा के साथ अपने विद्यार्थियों को निखारते हैं उनके प्रती ऐसे विद्यार्ती सदय आदर भाव रखते हैं आज तक मुझे अपने आदरनी सिक्षकों की याद आती रहती है मैं स्वयम को सवभाविसाली मैसूस करता हूँ कि राश्चुपती का कारभार ग्रहन करने के बाद मुझे अपने स्कूल में जाकर अपने वयोब्रद्य सिक्षकों का सम्मान करने तथा उनका आशिवाद लेने का आवसर प्राप्थ हुआ था आप सब के विद्यार्थी भी आप सभी के लिए अपने हिर्दय में विजेश इस्थान रखते हैं यह मेरा द्रविश्वास है मेरे पूरुबर्ती राजपती डक्टर एपी जे अब्दुल कलाम एक वज्ञानिक के रूप में अपनी सफलता कसरे अपने सिक्षकों को दिया करते थे वे अपने स्कूल के एक अध्यापक के विशे में बताया करते थे जिनके पढ़ाने के रोचक शैली के कारण बच्पन में ही उनमें इरोनाटिकल इंजीनिर बनने की ललक पैदा हुई डक्टर एपी जे अब्दुल कलाम विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए अतने उत्साहित रहते थे कि उन्हें जब भी अवसर मिलता था वे अध्यापन कारण में लग जाते थे ऐसी विभूतियों ने समाज के निर्वान में सिक्षकों के कारी की मात्ता को रिखांकित किया है आप सभी अपने विद्यार्थियों में एक स्वार्निम भविस्य की कलपना करने और उसके लिए योगता आरजित करने की फ्रेणा जगा सकते हैं तता उन्हें सक्षम बना सकते हैं ताकि वे अपनी मात्त्वा कांचाओं को पूरा कर सके सिक्षकों का करतब है कि वे अपने विद्यार्थियों में अध्यान के प्रती रुची जागरत करे संबेदन सीर सिक्षक अपने बेवार आच्रण वा सिक्षन से विद्यार्थियों का भविस्य समार सकते हैं प्रिय सिक्षक गन पिछले बर्स लागू की गई हमारी राश्ट्री सिक्षा नीती में भारत को ग्लोगल नौलिज सुपर पावर के रूप में इस्तापित करने का मात्वा कांची उद्देश निश्चित किया गया है विद्यार्थियों को ऐसी सिक्षा प्रदान करनी है जो ज्यान पर आधारित नियायकून समाज के निर्मान में सायक हो हमारी सिक्षा विवस्ता ऐसी होनी चाहिए जिससे विद्यार्थियों में संबैधानिक मूल्यों तथा नागरिकों के मूल कर्तब्यों के प्रती निश्ठा उत्पन हो देश के प्रती प्रेम की भावना मजबूत बने तथा बदलते वैश्विक परिदर्स में वे अपनी भूमिका के बारे में सचेत रहें सिक्षकों को इस बात का विशेश ध्यान रखना चाहिए कि प्रतेग विद्यार्थी की छमता अलग होती है उनकी प्रतिभा अलग होती है मनों विज्ञान अलग होता है सामाजिक प्रिस्ट भूमी वा परिवेश भी अलग-अलग होता है इसलिए हर एक बच्चे की विशेश जरूर्तों, रूचियों और छमताओं के अनुसार उसके सर्वांगिन विकास पर बल देना चाहिए मेरा मानना है कि हर किसी की विक्तित्तु का निर्मान आरंब में उसके माता-पिता एवं सिक्षकों द्वारा सुरू किया जाता है संस्कृत में एक सुभासित है आमंत्रम अक्षरम नास्ति, नास्ति मूलम, अनौसधम, अयोग्या पुर्शो नास्ति, योजिका तत्र दुरलवा अर्थाद ऐसा कोई अक्षर नहीं है जिसके प्रियोग से सार्थक कथन अथ्वा मंत्र की रचना ना हो सके ऐसी कोई बनस्ति नहीं है जिसका उप्योग और शदी के रूप में ना हो सके ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसमें योगता ना हो लेकिन इन सब का संयोजन करने वाले व्यक्ति ही दुरलव होते है किसी भी समाज में नहित प्रतिभा के सयोजन की प्रात्मिक जिम्मेदारी सिख्चकों की ही होती है एक अच्छा सिख्चक व्यक्तित्त निर्माता है, समाज निर्माता है और रास्ट निर्माता भी है हमारे देश में उतक्रष्ट सिक्षा विवस्ता के उधारण उपलब्द रहे हैं लगबग 125 वर्स पहले पश्चिम के विक्षित देशों में सिक्षा विद्यार्थियों को सारीरिक दंड देने के विशे में वाद विवाद कर रहे थे तथा spare the rod and spoil the child की सोच को विश्चु के प्रमुक शिक्षर संस्थानों द्वारा अपनाया विया था उस समय गुर्देव रविंद्र नाट टेगोर द्वारा इस्थापिट विद्याले सांती निकेतन में सारीरिक दंड सर्वता बर्जित था गुर्देव मानते थे कि ऐसे दंड का विद्यारतियों के कोमल, मनों मस्तिस्क तथा व्यक्तित्त विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है आज पूरा सिक्षा जगत इस वनों वैग्यानिक तत्त को स्विकार करता है इस प्रकार भारती परंपरा के संबाहक गुर्देव रमीन नाठ्यगोर की सिक्षा संबंदी सोच अतियंत आधुनिक थी हमें अपनी परंपरा में नहित आधुनिकता को अपनाना है आपको ये सदय ध्यान में रखना है कि भैपराधारित सिक्षा के मुकाबले प्रेम पराधारित सिक्षा अधिक सिद्ध अधिक कारगर सिद्ध होती है देवी और सज्जनों पिछले लगबग डेड़ वर्स से संपूर्ण विश्व कोरोना महमारी के कारण उत्पन हुए संकट से गुजर रहा है इस परिस्थिती में जब सभी कालेज और स्कूल बंद थे तब भी सिक्षकों ने विशम इस्थितियों का सामना करते हुए बच्चों की सिक्षा का क्रम रुखने नहीं दिया इसके लिए सिक्षकों ने प्रियास पूर्वक बहुत कम समय में ही डिजिटल प्रेट फार्म्स का उप्योग करना सीखा और सिक्षा प्रकिया को जारी रखा ऐसे सराहन ही प्रियास करने वाले कुछ सिक्षकों को आज पुरस्कत भी किया गया है मुझे बताया गया है कि कुछ सिक्षकों ने अपनी मेहनत और लगन से स्कूलों में वो लेखनी बुनियादी सुभधाई विक्षित की हैं मैं ऐसे समर्पित सिक्षकों को साधवाद देता हूँ समस्त सिक्षक समदाय से मैं या पेक्षा करता हूँ कि वो बदलती परिस्तितियों के अनुरूप अपनी सिक्षन पद्दती में भी बदलाव करते रहेंगे